अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू कर रहे हैं मॉड्यूल नंबर 176 और उसका टॉपिक है E-books in Early Childhood setting. इसके अंदर हम देखेंगे कि E-books Early Childhood setting में तो ऑलरेडी मौजूद हैं, जब आपके घरों में मौजूद हैं, पेरेंट्स के हाथ में मौजूद हैं और हम मोबाइल या स्क्रीन के ऊपर बच्चों को दिखा रहे होते हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि वो क्लासरूम में मौजूद ना हो। आ, इसके बारे में हमारे पास क्या स्टडीज़ मौजूद हैं और वो हमें क्या बताती हैं। जब हम E-books लेकर आते हैं बच्चों के पास और उसमें कहानियाँ या उसके अंदर हम नज़में या डिफरेंट किस्म का लिटरेचर और गेम्स बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाते हैं, तो हमें क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। पहली चीज़ जो हमें एक्सपेक्ट करनी चाहिए और हमें अंदाज़ा होना चाहिए, जो बच्चों की डेली रीडिंग रूटीन है, स्टोरी टेलिंग रूटीन है, जो किसी एडल्ट के साथ होती है या उनके पेरेंट्स हैं या आप हैं एज अ टीचर, वो डेफिनेटली चेंज हो जाएगी। उसके ऊपर इसका एक इम्पैक्ट है। अब वो इम्पैक्ट सिग्निफिकेंट है। सिग्निफिकेंट का मतलब ये है कि उसका वाकई कोई असर है या कोई ख़ास असर नहीं है, आ, या वो पॉजिटिव इम्पैक्ट रखती है या नेगेटिव इम्पैक्ट रखती है in comparison to print books के। वो किताबें जो हम प्रिंट की फॉर्म में पढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉनिक बुक्स कैसे सिग्निफिकेंटली या नॉन सिग्निफिकेंटली उनसे डिफरेंट हैं और कैसे वो हमारी daily reading story telling routine को चेंज करती हैं। जब दो आ, लोग आपस में साथ आमने सामने बैठ के कहानी सुना रहा होता है रीड अलाउड और दूसरा सुनना सुन रहा होता है। अगली जो सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है आ, वो ये आती है कि जब हमारे हाथों में इलेक्ट्रॉनिक बुक्स आ जाती हैं और बच्चों के हाथों में इलेक्ट्रॉनिक बुक्स आ जाती हैं, तो ना सिर्फ उसके फ़िज़िकल फ़ीचर्स चेंज हो जाते हैं जो प्रिंट बुक के नहीं होते या उससे डिफरेंट होते हैं, बल्कि उसके अलावा और भी बहुत से ऐसे फ़ीचर्स उसके अंदर मौजूद होते हैं जो प्रिंट बुक के अंदर मौजूद नहीं है। जैसे कि उसके अंदर डिफरेंट किस्म की मीडिया के फ़ीचर्स होते हैं, आ, कलर्स हो सकते हैं, साउंड हो सकता है, म्यूज़िक हो सकती है, एनिमेशन हो सकता है, जो कि वही पुरानी कहानी जब ई बुक में कन्वर्ट होती है तो वो ऑल टुगेदर चेंज हो जाती है और उसको एक ज़िंदगी, एक मूवमेंट और एक एक्शन मिल जाता है जिसे आप देख सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। आ, जब हम बच्चों के साथ, स्पेशली दो साल के बच्चों के साथ हम ट्रेडिशनल किताब शेयर करते हैं, वो बिल्कुल कुछ और है, और जब हम E-books के थ्रू उनके साथ इंटरेक्शन करते हैं तो it is definitely very very different. इसके अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो बच्चे वो सीखते हैं जो बुनियादी तौर पर राइटिंग स्किल्स में नहीं सीखी जा सकती। मिसाल के तौर पे जब हम कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहे होते हैं या मोबाइल इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो हमारे गैजेट्स के अंदर बहुत से ऐसे टूल्स होते हैं जिसके लिए हमें डिफरेंट कॉग्निटिव और मोटर स्किल्स रिक्वायर्ड हैं। अब आप इसके अंदर पेज उल्टेंगे नहीं, आपको कौन से पॉइंट्स पर जाके क्या क्लिक करना है, क्या स्क्रॉल करना है, आप एक नई लैंग्वेज भी सीख रहे हैं, नई स्किल स्किल्स भी सीख रहे हैं। आपके हॉट स्पॉट हैं, उनको नेविगेट कैसे करना है। तो ये ऑल टुगेदर ना सिर्फ एक नई लैंग्वेज को सीखना है, वर्ड्स को सीखना है, टर्मिनोलॉजीज़ को सीखना है, बल्कि साथ साथ।
ये एक डिफरेंट स्किल्स को सीखना है जो कि पेपर बेस्ड बुक में मौजूद नहीं होती और उनसे डिफरेंट होती है। क्या चीज़ है जो हमें जानना ज़रूरी है? पहली चीज़ हमें जानना ये ज़रूरी है कि बच्चों की जो लिटरेसी स्किल्स हैं और उनके जो कंसेप्चुअल स्किल्स हैं, साइंस की या मैथ की जितनी भी स्किल्स जो हम एकेडमिया में या एकेडमिक्स या स्कूल में एड्रेस करते हैं, उनके ऊपर कैसे इफ़ेक्ट होता है ई बुक से रिलेटेड चीज़ों का। नंबर टू, बच्चे के लिए आ, अगर हम इसको मान लेते हैं कि जी ई बुक्स हैं उनकी लर्निंग में डिफरेंसेस आते हैं, तो उसका क्या मतलब है? मतलब का मतलब ये है कि फिर हम ई बुक्स में किन फीचर्स को शामिल करना चाहते हैं, उसे हम कैसे इंटीग्रेट करेंगे, कैसे क्लासरूम में लाएंगे, कैसे बच्चों को उसका एक्सेस देंगे, कैसे पेरेंट्स को उनका एक्सेस देंगे। तो डेफिनेटली जब हम E-books यूज़ कर रहे होते हैं तो कुछ हमारी पुरानी स्किल्स और कुछ हमारी नई स्किल्स दोनों इसके अंदर इनको पढ़ने के लिए ज़रूरी होती हैं। ये इंपॉर्टेंट होता है कि ये जो E-books हैं वो बच्चों की लर्निंग को कैसे अफेक्ट कर रही हैं, ये तो हमने जानना ही जानना है। आप अब देखिए इसके अंदर एक ही बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर आ जाता है और वो इम्पोर्टेंट फैक्टर ये है कि आपका सिर्फ पेज टर्न करना और पेज स्क्रॉल करना, इन स्किल्स में फ़र्क है, इसकी वोकैबुलरी में फ़र्क है, इसकी अप्रोच में फ़र्क है। सो E-books के साथ साथ uh, जो हमारे इंपॉर्टेंट चीज़ें और स्किल्स जो हम सीखने जा रहे हैं वो हमें बुनियादी तौर पे प्रिपेयर कर रही हैं ऑनलाइन इन्वायरमेंट के लिए। ऑनलाइन इन्वायरमेंट में हमने कैसे सीखना है, कैसे नेविगेट करना है, उसे कैसे इस्तेमाल करना है आ, अपनी एकेडमिक्स के लिए और बच्चों को कैसे सिखाना है। सो, जब हम E-books बच्चों को दे रहे होते हैं तो E-books के साथ एक और बहुत अहम फीचर जो है जिसको अभी हम डिस्कस करेंगे आगे, वो ये है कि बच्चे इंडिपेंडेंट रीडिंग कैसे कर सकते हैं। ई बुक के अपने अंदर इतने फीचर्स होते हैं कि शायद ये एजम्पशन है, ये लगता है कि एक उम्र के बाद एक बच्चे को फिर रीडिंग के लिए एडल्ट की ज़रूरत नहीं रहती, ई बुक ही वो फीचर्स प्रोवाइड कर देती है जो एडल्ट की असिस्टेंट उस बच्चे को चाहिए होती है। वो किस उम्र में होता है, क्या ये सक्सेसफुल है, क्या ये एडल्ट से बेहतर है, क्या इसके रिज़ल्ट बेहतर हैं रिसर्च फाइंडिंग्स में, इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे और इसके इम्पैक्ट को देखेंगे।